तो तय हुआ, यदि आपके दरवार में कोई भी व्यक्ति इन तीनों गुडियों में से अंतर डूण पाया, तो मैं अपनी हाल स्विकार करूँगी, और अगर नहीं डूण पाया, तो, तो क्या, तो मैं विजाई होई, और मैं जो भी कृष्णदेव राई से मांगूँगी, वो मुझे लाकर देना पड़ेगा, बिना कोई प्रशन पूचे, स्विकार है, बिना कोई प्रशन पूचे, अव सराती उत्ता में कुरोजी, कम से कमी छोटी मोटी गुटी गुडियों करह से सुलजा लीजे, महाराज को प्रसंद काने के लिए, अच्चा मुका है, ती आपके जेजे कार हो जाएगी, बहुत दिन से हुई नहींगे, नहीं तो पंडित रामा कृष्णा इस कारे को पूर करके, मान सम्मान प्राप्त करेगा, और आप इसमें कौन सी बड़ी बारत है, ये तो बस हम चुट्कियों में सुलजा लेगे, ये अंतर भेदने वारा खेल तो हमने बच्चमन में बहुत खेला है, इसमें छिपा रस खोजना, इतना सरल नहीं है परदादू, है परदादू, परदादू, मानी इस चोटी बच्ची ने अपने गुरु जी की आयू तो सही पकड़ी है, आतागम पकाद नहीं पाई, बुड़े की आयू, देखो बिली, जिली, कदाचित आप भूल रही है कि हम विजय नगर राज्य की राजगुरु राजप्रोहित्ता साचारिक ने, हमसे कोई रहसे छुपता नहीं, दाई, द अब आप बूड़े हो गए हैं, और आपको ये रहस्य सुझाने में कई महिनों लग सकते हैं, और शायद का ये वर्ष भी, इसलिए ये किसी और को करने दीजे, हम है ना, हम स्वेम धूंड लेंगे किसी और को क्यूं दे, लाइए, नए, अब क्या हुआ, पहले दीजे सची मुच्ची, सची मुच्ची? क्या सची मुच्ची? सची मुच्ची का बचन दीजे, आप मेरे गुल्या को कुछ नहीं होने देंगे, और अगर इने कुछ भी हुआ, तो मुझे तुरें समझा जाएगा, एलो, साच्ची मुची का बाच्ची अबाग मुच्छी यह यह क्या हुआ क्या किया आपने कुछ नहीं मैंने अपने गुड्या को नीचे गिर के तूटने से बचा लिया बस यह हुआ अवश्य हमारे नेत्रों को कोई भ्राम हो है हमारे तो प्रान यह टग़ते हाग मैंने बचा रही हैं कि प्राण को पर्दादू वैसे आपकी बातों से ऐसा प्रतीत नहीं होता है कि आप एक बाली का है तो आपको क्यात हो गया मैं कौन हूँ? जी भली भांती क्यात हो गया है हमें कि आप कौन है आप अम्माओं की अम्मा है पतम्मा है आप सबसे बड़ी अम्मा वह तमें हुई बिल्ली अब क्षमा कीजिए जिल्ली हमें एक रात्री का समय दीजिए हम कल सुबह तक ये पहिली अवश्य सुलचा लेंगे पुचित है गरुवर एक रात्री का समय आज रात्री ये तीनों मूर्तिया आपके पास रहेंगे परन्तों आपके बास कल प्रात्री काल तक कही समय है यदि कल प्रात्री काल तक आपने नहीं बताया कि इन तीनों मूर्तियों में क्या अंतर है तो हम इसे राजगुरु के पद का अपमान समझेंगे ये भगवान कितना भयावे द्रिष्ट है ये भयाव कहा है इसके नेतर तो बड़े सुन्दर है तुम दोनों को कुछ अंकर बिखाई दे रहा है हाँ गुरुजी एक आँख थोड़ी कम कप्टी है किन्तों दूसरी दूसरी आँख में तो कपट ही कपट भरा हुआ है क्यों धनी ना ना इसकी आँखों में तो कहीं कपट नहीं दिखाई दे रहा है तुन्हों एक समा देख रही है हम गुरियों की नहीं आपकी आँखों की बात कर रहें गुरुजी ऐसा पर्तीत होता है आपकी आँखे निकल के गिर जाएंगी गुरुजी, आपका वास्तवी रूप दृष्टीगत हो रहा है, भ्यान से ने किया थे वाँ, बड़े मधुरी विचार हैं आपके हमारी विश्य में आई तुम्हारा इत्ता दृष्टाज कि तुम हमें कब तिका हो, बस मु कर देंगे मूर्ख अब ये मूर्खों की तरह क्यों खड़े हो नालायको, ये खड़े-खड़े इन गुणियों के नेत्रों कमत नहीं हारो, सहायता करो हमारी जी गुरुजी ये, जोनी कां से आ रही गुरुजी, आपका भयावाय रूप देखकर कोई चुड़े लाकाशी तो हो गई है, कदाचेद अज दिफाएंगे आप ये, देखिए, ये बालिक का बाहर से जा रही थी, हम इसे अंदर ले आए, आपके दर्शन है तू हमने सुचा कि इसे भी आपका आशिरवाद मिल जाए, तो इसका भी भला हो जाए इस बुड़े का आशिरवालिक इस बच्ची का आपने तो हमारी संपूरुने व्यपदाही समाप्त कर दी अब इस इन बालिका से इन गुड़ियों के अंतर को ग्याद कर लेंगे हे भगवान, हे भगवान, ये बुड़्धा बच्ची से भी चाल चलेगा सीधा नर्क में जाएगा जाएगा सुन ले भगवान से आओ बच्ची आओ हमारे से मिल पाओ यहां बेठो कितनी प्यारी बच्ची है लेखे आप जो कहेंगी हम आपको देंगी बस इतना बता दीजिए इन गुड़ियों में क्या अंतर है जो पाखण दिकाई के जली स्वामी को तो इसका उतर पहले से ही गया थे यह तो बस आपको परखने का प्रयास कर रहे थे स्वामी तो अपनी मंत्र शक्ती द्वारा कुछ भी गयाद कर सकते हैं एह ना स्वामी हाँ, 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 हाँ यह तो अधियोतम है तो कर लीजी अपनी देविया शक्ती से ग्याद Guruji, खुरु माता को अंदर बेजिए अमने ताओ इस बच्ची से कुछ भी ग्याद कलने का अवसर नहीं देखी आपको उसके पश्चात महराज की कोधी द्रिष्टी से ना आपकी द्रिष्टी भी आपकी रक्षा नहीं कर पाएगी कुछ केंजी परुमाला, आप क्या कर रही है? जाए, बालिका के लिए कुछ भोजन की व्यवस्था कीजी बिली, जिली, आपको खाने में क्या-क्या पसंद है? मुझे, हाँ, मुझे मीठे-मीठे आम का राश्चे है मीठे-मीठे? और खटे-खटे बेर खटे? और उसकी साद कच्ची केरे की गोटली कच्ची केरे? और कुछ? नई ठीक, जाओ और उन्हाला, बालिकाने जो जो कहा है, सब लेकर आओ चली, हम आपको सब कुछ खिलाते हैं इन्हें यही रहने दीजी, आप जाए प्रिये उन्हां कहिए तुम जाओ और लेकर आओ ये नहीं, वो वो? वो क्या? जो पहले कहा था, स्वामी अच्छा, प्रिये, प्रानाईश्वरी, तुम जाओ और लेकर आओ, प्रिये जी, जैए नहीं, मैं भी आओंगी सान चलीए जिली जिल अब क्या करें? गुरोजी, यू शीश पर हात रखके शोक मुनाने से कुछ नहीं होगा जाएए, बच्ची को पकड़िये और पकड़कर बच्ची से गुडियों का रास्ते पूछिए कुछ की जीए, गुरोजी हाँ कुछ तो करना ही होगा से कुछ आए जिली को कुछ लामा, नेट ना लामा, ये तब मुदे तंग कर ले, मैं कर लादली को भी नहीं तो आथा, और अभी भी नहीं तो पाला हूँ, इन लोग ने मेली दंसिया भी ले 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 कोई बात नहीं को डपे, तुझे निद्रा आ रही है ना, चल तू मेरे काक्ष में चल के सो, आजा हो… लिणविस ल्डशे या ल्यारशोरी अम्मा वाद बन गई रिप रुको अम्मा ठीको अरे नहीं अम्मा जाने दो जाने दो उठ गई तो जीवन दूभर कर देगी आंधी का शांत्रे नहीं उचेत है हां जाने दो उठालो अभी कहाना शार्दा उठाना नहीं है अरे नहीं सो गंद उठाल की कोतवाल को शीग्र अती शीग्र ताल कोछ्री से बाहर निकाले और निता हमारे प्रांट संकट में आ जाएंगे एको गुंदपा तुमारे घंटिया मेरे पास है लामा मेली नंटिया प्लामा कुचकरू प्लामा कुचकरू आपका बहुत बहुत दन्यवाद आमरस बहुत मीठा था पीते ही आनन्द आ गया आओ आओ बिल्ली जिल्ली जिल्ली आपकी क्षुधा शान्त हो गई ना तो अब बताओ ना क्या भेद है इन गुडियों में जिल्ली देखो ओई तो संकेत दो कि इन गुडियों में क्या अंतर है पर दादू पहले जूला जूला अच्छ तत्तू जुला जुलाएंगे जिल्ली जूलेगी अब तो अंतर बताओ इन गुडियों में वही अंतर है जो मनुष्यमें होता है अर्थात? निद्रा. निद्रा? निद्रा कहा अंतर है नुगुड़ों में? नहीं पर दादू. गुड़ियों की नहीं. हम अपनी बात कर रहे हैं. हमें निद्रा आ रही है. क्यों आ रही है? हम तुम्हें मिश्ठान देंगे. जिली? गुरुजी, अप चाप लोशी का कोई फायदा नहीं. आपकी जिली सो गई, गुरुजी. सो गई? आँ. वही अंतर है जो मनुश्यू में होता है. वही अंतर है जो मनुश्यू में होता है. क्या? मिल गया, हमें मिल गया, हमें उत्तर, मिल गया. रामा, डंड मिला कोटवाल को, पर भुगत तो तू रहा है. हाँ, बंडू, पता नहीं, सत्री और उसकी टोली को कब तक जिलना पड़ेगा? रामा, इतनी धूप में क्यों चल रहा है? मुझ पर तो किर्पाकर, इतना क्या विचार कर रहा है? जब तक तू कोटवाल को काल खोट्री से बाहर नहीं निकालता, तब तक तुझे और मुझे इसी तरह धूप में बटकना पड़ेगा. क्योंकि घर में तो हमारे लिए अब कोई स्थान नहीं है. हाँ, बंदू, अब तो केवल मा ही हमारी साहता कर सकती है. परन्तू, अम्मा तो स्वैम ही परिशान है. मैं काली मा की बात कर रहा हूँ, बंदू. हे मा, मेरी साहता करो. मैं तो ये ही हूँ. तुम ने मुझे पुकारा ना, रामा, तो मैं आ गई. अरे मैं तो मा को पुकार रहा था, तुम कहां से प्रकट हो गई? बात तो ये की है, ना? हाँ, ऐसे बच्चे भी इश्वर काई रूप होते हैं. तुम अत्यान समस्या घ्रसित लग रहे हो, रामा? हाँ. तुम्हे हसी आ रही है? अरे जो बला मुझे पर आन पड़ी है, ना, तुम्हें जेलना पड़ेगा, तो पता चलेगा. बच्ची और इतना गहरा ग्यान. बहारी रूप पर मज जो ग्रामा, महत्वबून ये है कि हमारे मन के बीतर क्या है, ना कि हमारा बहारी व्यक्तित्व कैसा है. समझ गया. काँ गई? धलेवाद मा, मुझे मेरी विपता का हल मिल गया. पंडित रामकृष्णा, ये सब आप राज़ दर्वार में क्या लेकर आए है? महाराज कृष्ण दे उराइकी, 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 महारा तो यह सामगरी लेकर घर पहुंचने में बना हो जाए इसलिए में यहीं ले आया इस तो बच्चों को इतना बड़ा समी उसकर वो मोटी मोटी कौन मोटी मोटी नहीं महाराज जो जोती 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 दीपक लाना भूल गया कि आये महाराज कृष्ण देवराय की जैर महाराज कृष्ण देवराय की जैर बैठिये गरूवर जी जी महाराज जिली की तीनों गुडियों में अंतर ग्याद कर पाया आप जी महराज अच्छा तो बताईए क्या है इन में अंतर महराज इन में वही अंतर है जो आप में, हम में और यहां उपस्ते हर व्यक्ति के मध्य गुरूर हम कुछ समझे नहीं बात को स्पष्ट कीजिए अवश्य महराज, अवश्य इन तिनों गुडियों को इनका कार्य ही एक दूसरे से प्रथक करता है महराज हम आपको बताते हैं महराज धनी मनी, इदार आओ जी गर्व जी यह लो महराज यह धनी के हाथ में जो गुडिया है इसे ध्यान प्रोलब देखिए ऐसा प्रतीत होता है पूरे दिवस इसने कठिन परिश्रम किया है कितनी कलांत देख रही है और हाँ, इसके माथे पर देखिए इसके माथे से तो स्वैट भी टपक रहा है महराज यावश्य कोई शमिक मनी, प्रतीत होता है कि विजयनेगर जे प्रस्तान करने का समय बाद चुका है हाँ अधन, अब हमें अपना डेरा कहीं और जमाना होगा मनी के हाथ में जो गुडिया है उसे ध्यान पूर्वतिक जी इसके मुख पर कितना आराम, कितना गर्व है भाराज ऐसा प्रतीत होता है इसे ही किसी वस्तू की अलपता नहीं यह वश्य हो कोई अत्यांत सम्रिद्ध वेपारी है महाराज और हाँ महाराज, अब देखे ये हमारे हाथ में जो गुडिया है इसे ध्यान पूर्व देखे है महाराज, इसके मुख पर कितना देज, कितना दिव्य आनन्द है, ठीत वैसा ही, जैसे हमारे मुख पर दिखता है यह वश्य कोई ज्यानी पढ़िताइद है महाराज गुरुवर, क्या आप आश्वस थे हैं कि जो आप कहा रहे हैं सत्य हैं? जी महाराज, भूर्ण विश्वास अथात, इन तीनों गुडियों में यही अंतर है जी महाराज परदादू, ऐसे कैसे अब सकता है? ये गुडिया चेतन नहीं जड़ है और इनकी मुक्पर कोई भी वाओ कैसा देख सकता है आपको? और कैसा स्वेल? अब बताए, कौन व्यापारी, कौन पंडित और कौन स्टमिक? है ये उचेतन देंगे, महाराज हम उत्तर नहीं देंगे हम, हम, हमें तो इस संसारिक माया से परे रख्ये, महाराज हम स्वेल को इस प्रतीस बर्दा से प्रिथक करते हैं हाँ अरे गुरुवर पर दादू, आपकी व्याक्या अनूचे थे अंतर बाईयरोपे नहीं होता है प्रिश्न देवराय, मुझे तो लग रहा है अब आपको पराजे इस विकार कर लेनी चाहिए आपकी धरवार में एक भी ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो अंतर को बता पाए क्या कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है हमारे धरवार में कोई भी नहीं महाराज पंडित रामक्रिश्ना, आए पंडित रामक्रिश्ना, यह हमारे दरवार की प्रतिष्ठा का प्रश्न है आपको उत्तर देना होगा और सही उत्तर देना होगा अन्यथा हम आपका यह सारा राशन ले लेंगे और आपको एक पुरे महा तक भूखा रहना पड़ेगा युकारे हम ना कर सके वह पंडित रामक्रिश्ना कैसे कर सकता है अरुवर पंडित रामक्रिश्ना कर सकता है अवश्य कर सकता है आप नहीं कर सकते कि उचित है महाराज मुझे चुनोती स्विकार है किन्तु यदि मैं विजय रहा तो आप भी मुझे वो देंगे जो मैं चाहूं रहा अरे पहले गुद्धी तो सुल्जाई ये पंडित रामकृष्णा हमें स्विकार है पंडित रामकृष्णा ये बंदू रामा तो विक्षिप्थ हो गया है क्या चुप जाब बैठता तो कम से कम कुछ तो खिला पिला देता हूं ना बच्चर को अब उत्तर नहीं दिया तो तुझे ही भुखा रहना पड़ेगा चुप कट तुबू च्ब्ससक्षा प्राइब विल्च था जाएब भुखा प्राइब श्राइबार नहीं हमां था रामकृष्णा